उस कोने से लेकर इस कोने तक मैं अपने सभी साथियों का आभार व्यक्त करना चाहती हूँ। मैं एडवोकेट सीमा कुशवाहा। साथियों, भारत में जो हमारी आबादी है, जो ओबीसी समाज की, दलित बहुजन की जो आबादी है, वो 90% आबादी है। हमारे देश को आजाद हुए आज 70 साल हो चुका है। क्या कारण है कि जिन लोगों ने सत्ता का संचालन किया है, उन लोगों ने हमारे देश को आज इतना कमजोर कर दिया है? क्या देश की सिर्फ सीमाओं को सुरक्षित कर लेने से कोई देश सुरक्षित हो जाता है? क्या उस देश के अंदर की जो आबादी है, जो ओबीसी है, जो दलित है, जिनको भागीदारी चाहिए, इस देश की जाति व्यवस्था, वर्ग व्यवस्था कटु सत्य है और उसको एक्सेप्ट किया जा चुका है। तो जब एक्सेप्ट किया जा चुका है तो फिर जब हम अपने हक की बात करते हैं, तो अपने अधिकार की बात करते हैं, तो हमें रोक दिया जाता है, कुछ ना कुछ षड्यंत्र किया जाता है, चाहे वो न्यायिक व्यवस्था हो। न्यायिक व्यवस्था में मैं चूंकि इस प्रोफेशन में हूँ, मैं अधिवक्ता हूँ, मैंने हायर जुडिशरी का एग्जाम दिया, मैं अपना एक्सपीरियंस बताती हूँ। इन्होंने क्या कर रखा है जुडिशरी के अंदर, इन्होंने कर रखा है कि अगर आपके 50-60% से ओबीसी के मार्क्स कम आए तो आपको सेलेक्ट नहीं किया जाएगा और आपकी जो ओबीसी एससी एसटी वर्ग की वैकेंसीज हैं उनको बैकलॉग में कन्वर्ट कर दिया जाएगा और आपको नियुक्ति नहीं दी जाएगी। और फिर वो बैकलॉग वाली वैकेंसी को ये जनरल वैकेंसी करके निकालेंगे और सामान्य वर्ग को दे देंगे। साथियों, रोस्टर में भी यही किया है। हमारा इतिहास, हमारा पूरा का पूरा इतिहास सब कुछ गुमराह किया गया है। अगर हमारा रिप्रेजेंटेशन नहीं होगा तो ये देश कभी मजबूत नहीं हो सकता है। और साथियों, ये आरक्षण हमारी राजनीतिक और शैक्षणिक भागीदारी का था, लेकिन ये आरक्षण अगर इसको खत्म किया गया तो इस देश के अंदर एक सामाजिक क्रांति होगी जो देश की आजादी के बाद होनी चाहिए थी, जो नहीं हुई है। और उस सामाजिक क्रांति ये पूरा समुदाय मिलकर के करेगा, उस देश का छलित हर युवा करेगा। साथियों, मैं अपनी बात को यहीं विराम देती हूँ। जय हिंद, जय भारत।